Hello friends, myself doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician. आज हम बात करने जा रहे हैं प्रेगनेंसी में आखिर इतनी ज़्यादा गर्मी क्यों लगती है। बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स आती हैं जब भी लेडी pregnant होती है तो उसकी सबसे पहली कंप्लेन हमारे को यही होती है कि डॉक्टर साहब हमें बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, बहुत ज़्यादा पसीना आता है, घबराहट होती है, चक्कर आने लग जाते हैं। और अब जैसे ही ये गर्मी का समय चालू हो गया तो ये कंप्लेंट्स और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो इस वीडियो में हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि आखिर प्रेगनेंसी में गर्मी इतनी ज़्यादा क्यों लगती है। प्रेगनेंसी में गर्मी लगने के मुख्य कारणों में सबसे पहला कारण है कि प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का लेवल बढ़ जाना। जैसे ही प्रेगनेंसी होती है तो बॉडी के अंदर प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से बॉडी का जो टेम्परेचर है, जो बेजल बॉडी का टेम्परेचर है, बीबीटी बोलते हैं, बेजल बॉडी टेम्परेचर आधे से एक डिग्री बढ़ जाता है। इसकी वजह से टेम्परेचर बढ़ने के कारण गर्मी ज़्यादा लगती है। दूसरा कॉमन कारण प्रेगनेंसी के अंदर हार्ट रेट का बढ़ जाना और ब्लड प्रेशर का थोड़ा कम हो जाना होता है। जैसे ही ब्लड प्रेशर कम होता है और हार्ट रेट बढ़ जाती है तो खून का सर्कुलेशन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से भी और जो ब्लड वेसल्स हैं वो डायलेट हो जाती है, यानी कि ढीली हो जाती है, तो ब्लड सतह के नीचे, स्किन के नीचे ज़्यादा इकट्ठा होने लगता है, जिससे कि रेडनेस दिखने लग जाती है चेहरे पर, जिसको कि फ्लैशिंग बोलते हैं, और थोड़ा सा बॉडी का टेम्परेचर भी नॉर्मल से ज़्यादा महसूस होने लगता है। किसी किसी महिला को थायराइड हार्मोन की प्रॉब्लम भी होती है, जिसकी वजह से भी वेसल डायलिटेशन हो जाता है और मेटाबॉलिक रेट में चेंजेस आ जाते हैं, जिसकी वजह से टेम्परेचर बढ़ जाता है, यानी कि गर्मी लगना शुरू हो जाता है। इसके अलावा थायराइड हार्मोन के साथ साथ ईस्ट्रोजन हार्मोन के लेवल में भी उतार चढ़ाव देखा जाता है, जिसकी वजह से भी थोड़ी ज़्यादा गर्मी लगती है। और जैसे ही प्रेगनेंसी होती है तो बॉडी का जो मेटाबॉलिक रेट है, जो बेजल मेटाबॉलिक रेट होता है, जिसको कि बीएमआर बोलते हैं, वो भी बढ़ जाता है, वो भी एक टेम्परेचर बढ़ने का कारण होता है। अब जब टेम्परेचर बढ़ता है तो हमें ये सोचना पड़ेगा कि हमें इसे कम कैसे कर सकते हैं या इसे डील कैसे करना है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट तो है कि पानी आप बराबर रखिए, अपना हाइड्रेशन लेवल अगर आप मेंटेन रखती हैं तो डेफिनेटली आपको गर्मी कम लगेगी। दूसरा, ठंडे एनवायरनमेंट में रहने की कोशिश करिए। ज़्यादा से ज़्यादा आउटडोर एक्टिविटीज़ को आप इग्नोर कर सकती हैं दिन के समय में। सुबह शाम आप आउटडोर एक्टिविटी कर लीजिए, दिन के समय आप इंडोर एक्टिविटीज़ रखिए। आप घर के अंदर रहेंगी तो डेफिनेटली थोड़ा सा ठंडा रहेगा और आप अपने आप को एयर कंडीशन एनवायरनमेंट में रख सकती हैं, जिससे कि गर्मी कम लगेगी। तीसरा, ठंडे पदार्थ ज़्यादा लीजिए, जैसे कि चाय कॉफ़ी को अवॉइड करें और तरल पदार्थ हो गए हैं जैसे शरबत है, जूस है, सूप है, ये आप ले सकते हैं। जूस के साथ में आप दही छाछ ले सकते हैं और चाय कॉफ़ी को आप जितना अवॉइड करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। यदि आपका बीपी अगर ज़्यादा रहता है तो आप अपना समय पर बीपी भी चेक करवाते रहिए, क्योंकि कई बार बीपी बढ़ने की वजह से भी टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो बीपी का समय समय पर चेकअप कराना ज़रूरी होता है।
यदि साथ ही साथ आप नियमित रूप से योगा और मेडिटेशन भी करते हैं तो उससे आपका स्ट्रेस लेवल भी कम होता है और टेम्परेचर को डाउन करने में भी हेल्प मिलती है। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आ गया कि अगर हम अच्छा बहुत सारा पानी पीते हैं, ठंडे पेय पदार्थ लेते हैं, जैसे कि जूस है, लस्सी है, छाछ है, नारियल पानी है, इसके अलावा बीपी वगैरह अगर आप नियमित तौर पर चेक करवा लेते हैं, हार्मोन लेवल आप असेसमेंट करा लेते हैं कि थायराइड हार्मोन का अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसका रिप्लेसमेंट थेरेपी आप ले सकते हैं। और इसके साथ ही साथ ठंडे एनवायरनमेंट में अगर आप रहते हैं और नियमित वॉक और एक्सरसाइज और योगा और मेडिटेशन आप करते हैं तो आप इस प्रॉब्लम को काफ़ी हद तक सॉर्ट आउट कर सकते हैं। और यदि फिर भी आपको ज़्यादा गर्मी लगती है या आपको टेम्परेचर ज़्यादा रहता है तो आप नियमित तौर पर थर्मामीटर से अपना टेम्परेचर चेक कर सकती हैं। और अगर ये बहुत ज़्यादा रहता है तो हो सकता है कि कोई इन्फेक्शन हो या कोई फीवर हो। कई बार यूरिनरी इन्फेक्शन हो जाता है कि यूरिन में इन्फेक्शन की वजह से बेसिक टेम्परेचर बढ़ जाता है या हल्का फीवर बना रहता है, या किसी किसी लेडी को प्रेगनेंसी में कोई टाइफॉइड हो सकता है या कोई वायरल इन्फेक्शन हो सकता है, तो कोई फीवर का जैसे कोई कारण भी हो सकता है। तो कई बार हम सोचते हैं कि नॉर्मल ही चल रहा है, लेकिन हो सकता है कि कोई बीमारी भी हो। तो अगर रेगुलरली आपको लग रहा है कि ये सिंपल मेजर काम में लेने के बाद भी अगर आपको फ़ायदा नहीं पड़ रहा है तो डेफिनेटली अपने गायनेकोलॉजिस्ट से मिलिए, जाकर उन्हें अपनी प्रॉब्लम बताइए। वो आपका नॉर्मल बॉडी चेकअप कर सकती हैं, आपका पल्स देखेंगी, बीपी देखेंगी, टेम्परेचर चेक करेंगी, जो नॉर्मल बेसिक इन्वेस्टिगेशंस होती हैं इन्फेक्शन के लिए और खून की जांचें होती हैं वो सारी करवा कर कहीं भी अगर कोई एबनॉर्मेलिटी है तो उसको करेक्ट करने के लिए आपको मेडिसिन देंगी, जिससे कि आपको आगे प्रेगनेंसी में किसी प्रकार का नुकसान ना उठाना पड़े। क्योंकि कई बार हम डॉक्टर के पास जाने में लापरवाही करते हैं और उसका खामियाजा हमें आगे लंबा काफ़ी हद तक भुगतना पड़ सकता है, तो ऐसी कोई लापरवाही ना करें। यदि आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली आप अपने डॉक्टर से मिलकर जल्दी सलाह ले लीजिए। और यदि इससे संबंधित आपके कोई सवाल हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।